नमस्कार, मैं गेंदर विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं KKL NEWS. तो झारखंड की तमाम खबरों की जानकारी के लिए हमारा चैनल KKL NEWS को देखते रहें। झारखंड पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। नक्सली कुलदीप गंजू उम्र 25 वर्ष ने आत्मसमर्पण किया है। कुलदीप केंद्रीय कमेटी का एक एरिया कमांडर था। कुलदीप के आत्मसमर्पण के बाद नक्सलियों की रीढ़ कमजोर हुई है। पुलिस लंबे समय से इसकी तलाश कर रही थी। सुरक्षा बल द्वारा चलाया जा रहा नक्सल विरोधी अभियान भी इस आत्मसमर्पण के पीछे एक बड़ी वजह बताई जा रही है। तो कुलदीप मार्क दास्ता का प्रमुख सदस्य था और पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा में पुलिस अधिकारियों के समक्ष अपने राइफल के साथ आत्मसमर्पण किया और कुलदीप रांची के बुढ़मू स्थित कनाड़ी गांव का इसकी गिरफ्तारी से सबसे ज्यादा नुकसान मिसिर बेसरा उर्फ सागर टीम को हुआ है। इस टीम का कुलदीप अहम सदस्य था और नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में पुलिस नक्सलियों को लगातार चेतावनी दे रही है कि सही समय पर आत्मसमर्पण कर लें, नहीं तो पुलिस की गोलियां का शिकार होंगे। बंगाल, झारखंड व बिहार को गुजरात से जोड़ने वाली पारसनाथ एक्सप्रेस में हुआ ये बदलाव। भारतीय रेलवे ने अपनी कुछ ट्रेनों में एक बार फिर बदलाव किया है। बंगाल, झारखंड और बिहार से होकर गुजरात जाने वाली पारसनाथ एक्सप्रेस को राजधानी ट्रेन का लुक दिया गया है, तो वहीं छह अन्य रूटों की ट्रेनों में बड़ा बदलाव किया गया है। झारखंड में नियुक्तियों को लेकर जल्द होगी वैकल्पिक व्यवस्था, राज्यपाल से भेंट कर सीएम हेमंत। तो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की। इस मौके पर उन्होंने राज्यपाल से नियोजन नीति बिल और आरक्षण सीमा बिल को जल्द केंद्र सरकार को भेजने का आग्रह किया। कहा कि जल्द ही सरकार नियुक्तियों को लेकर वैकल्पिक व्यवस्था कर रही है। पिता की मौत के बाद सदमे में आए बेटे का अब साथ निकलेगा जनाजा, घर से दूर तालाब में मिला। तो मोहम्मद मेहराब अंसारी के पिता की गुरुवार की मौत हो जाने की वजह से वह काफी दुखी था। आज बरिसा स्थित एक तालाब नुमा गड्ढे से उनके शव को बरामदी की। अब पिता के कब्र के बगल में उसका मिट्टी का संस्कार किया जाएगा। तो गुमला शहर के आज़ादी बस्ती निवासी मोहम्मद मुराब अंसारी 18 वर्ष का शव शहर से सटे बरिसा टोंगरी के तालाब से बरामद हुआ। मेहराब पाँच दिनों से लापता था। पुलिस मामला की दर्ज कर मेहराब की तलाश कर रही थी। मंगलवार की सुबह को बोरिसा टोंगरी में तालाब से उसका शव मिला और मृतक मेहराब अपने पिता को आदम अंसारी की मौत से सदमे में था। इसके बाद वह घर से निकला और वह वापस नहीं आया। शव मिलने के बाद मुस्लिम समुदाय के लोग शोक में हैं।
सातवीं से दसवीं जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा मामला, जेपीएससी को हाई कोर्ट का आदेश। तो झारखंड हाई कोर्ट में सातवीं से दसवीं जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा की कट ऑफ मार्क्स जारी करने को लेकर आज सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद हाई कोर्ट में लिखित आदेश देते हुए जेपीएससी को कहा है कि तीन हफ्ते के भीतर वेबसाइट पर कट ऑफ मार्क्स जारी करें या cut off marks category wise जारी करें, वही उम्मीदवारों के अंक भी जारी करें। हाई कोर्ट ने कहा कि अगर ऐसा नहीं होता तो कोर्ट इसे कंटेम्प्ट मान लेगा। गर्भवती थी ribika, पाँच साल का बेटी भी है और मर्डर से पहले हुआ था रेप। तो झारखंड के साहिबगंज के ribika हत्याकांड मामले में बड़े खुलासे हुए हैं। पुलिस सूत्रों के मुताबिक ribika गर्भवती थी। हत्या से पहले दिलदार के मामा और उसके सहयोगी ने ribika के साथ रेप किया था। ribika से पहले भी शादीशुदा थी और उसके पाँच साल की बच्ची भी है। झारखंड विधानसभा शीतकालीन सत्र आदिवासी युवा को सामने रख बिहार यूपी के लोग कोर्ट से। तो झारखंड विधानसभा के शीतकालीन सत्र स्थगित होने के बाद लगभग एक बजे फिर से सत्र शुरू हुआ। इस दौरान एक बार फिर भाजपा के विधायक बेल तक चले गए। इस दौरान सदन में 8,533 करोड़ रुपए का द्वितीय अनुपूरक बजट पेश किया गया। इस दौरान सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि ऐसा नहीं है कि राज्य में पहली बार नियोजन नीति को रद्द किया गया है, ऐसा तीसरी बार हुआ है जब नियोजन नीति रद्द हुई है। अकेले ribika ही नहीं, रूली खातून भी हो चुकी है बेरहमी की शिकार, ससुराल वालों और पति पर है इल्जाम। तो साहिबगंज जिले में ribika जैसी वारदात पहले भी हो चुकी है, जिसमें पति ने शव के टुकड़े कर लाश को ठिकाने लगाया था। दुख की बात यह है कि इस मामले के आरोपित अभी भी खुला घूम रहे हैं और मामला अभी भी विचाराधीन है। लोकसभा में ribika हत्याकांड की गूंज, सांसद संजय सेठ ने धर्मांतरण पर उठाया सवाल। तो साहिबगंज में ribika हत्याकांड की गूंज सांसद तक पहुंची है। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे के बाद रांची के सांसद संजय सेठ ने भी इस मामले को लोकसभा में उठाया है। सांसद ने धर्म परिवर्तन के मामले पर लोकसभा में सवाल खड़ा किया है। स्पीड ट्रायल की तैयारी है, लेकिन यार स्पीड ट्रायल की रफ्तार कितनी होगी? राज्य में महिलाओं के खिलाफ अपराध राज्य में साल दर साल कितना बढ़ा है, महिलाओं द्वारा दायर कितने मामले अभी भी झारखंड के कोर्ट में पेंडिंग पड़े हुए हैं। झारखंड विधानसभा में खरसावां विधायक ने कस्तूरबा विद्यालय के पार्ट टाइम टीचर्स की। तो झारखंड विधानसभा में खरसावां विधायक दशरथ गागराई ने कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में सेवा दे रही है। असंकलित टीचर्स को कम मानदेय मिलने का मामला सदन में उठाया। विधायक ने अल्पसूचित प्रश्न के जरिए मामला उठाया, साथ ही कम मानदेय मिलने की बात कही।
हजारीबाग में 18 लाख का अवैध कोयला जब्त, तेरह गाड़ियां सहित 12 लोगों की गिरफ्तारी। तो हजारीबाग के टास्क फोर्स ने मंगलवार को अवैध कोयला माफिया के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। इचाक और बरही थाना क्षेत्र में छापेमारी कर तेरह गाड़ियों को जब्त किया है, वहीं बारह लोगों को गिरफ्तार भी किया है। इस कार्रवाई से कोयला माफिया के बीच हड़कंप मच गया है। सुदूर गांव तक सहिया कर रही है सेवा, स्वास्थ्य सुविधा पहुंचाने में झारखंड देश भर में तीसरा नंबर पर। तो स्वास्थ्य सेवा पहुंचाने में झारखंड का स्थान देश में तीसरा है। यही वजह है कि हम राष्ट्र पटल पर अपनी अलग छाप छोड़ते हैं। ऐसा संभव हो पाया है राज्य में कार्यरत सहिया की वजह से। झारखंड के कई ऐसे दुर्गम स्थान है जहां ना तो नेटवर्क है और ना ही सड़क है, फिर भी सहिया बहनों के सहयोग से हम स्वास्थ्य योजनाओं को आम जनमानस तक पहुंचा रहे हैं। सहिया वह कड़ी है जिससे स्वास्थ्य की दिशा और दशा तय होती है। झारखंड के इस रेलवे ट्रैक पर 101 किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ी ट्रेन। तो कोडरमा हजारीबाग रांची वाया बरकाना बरकाकाना रेलवे परियोजना के अंतिम और पांचवें चरण में नवनिर्मित सिद्धवार सांकी रेल लाइन की स्पीड ट्रायल मंगलवार को हुआ। इस दौरान इस रेलवे ट्रैक पर 101 किलोमीटर की रफ्तार से ट्रेन को दौड़ाकर इसका निरीक्षण किया गया। वहीं मसमोहना सुरंग का भी अधिकारियों ने निरीक्षण किया। आम्रपाली कोल परियोजना में टेरर फंडिंग के मास्टरमाइंड सुभान मियां को झारखंड में गिरफ्तार किया था। तो एनआईए ने जांच के दौरान टेरर फंडिंग मामले में सुभान खान उर्फ सुभान मियां को मास्टरमाइंड मानते हुए नवंबर 2018 में गिरफ्तार किया था। दरअसल एनआईए ने वर्ष 2016 में टांडवा थाने में दर्ज प्राथमिकी की और को टेक ओवर करते हुए जांच शुरू की थी। दुपट्टा हटाओ तभी पढ़ाएंगे कहने वाले शिक्षक गए जेल। शुरुआती जांच में शिक्षक पाए गए दोषी। तो दुपट्टा हटा लो तभी पढ़ाएंगे ये कहने वाले शिक्षक जेल चले गए। पांडु के राजकीय उत्क्रमित मध्य स्कूल में के शिक्षक को इस मामले की शुरुआती जांच में दोषी पाया गया है। उपायुक्त ने इस मामले में एसडीओ से जांच कराई। शिक्षक के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कर जेल भेज दिया गया। घटना का खुलासा तब हुआ था जब पलामू के शिक्षक के सामने ही पत्रकारों से बात करते हुए छात्रों ने यह गंभीर आरोप शिक्षक पर लगाए। तेंदुए के डर से घर में डूब के ग्रामीण, आसपास के इलाकों के स्कूल भी होने लगे हैं खाली। तो गढ़वा में आदमखोर तेंदुआ का खतरा बढ़ रहा है। इस बढ़ते खतरे के साथ वजह से बच्चों का घर से निकलना मुश्किल हो गया है। बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं तो माँ बाप खेत में काम करने नहीं जा पा रहे हैं। ऊंचरी पहाड़ी तथा आसपास के वनों में तेंदुआ के खोजबीन जारी है। तेंदुए की तलाश कर रहा है वन विभाग और वन विभाग की ओर से उसके पद चिन्हों के आधार पर उसकी तलाश की जा रही है। समाचार पूरा देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। समाचार यदि अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें यदि हमारे चैनल पर नए हो तो।